हेलो डियर स्टूडेंट्स, अब हम बात करेंगे report of Rangarajan committee on balance of payments and special economic zones. इन दोनों ही टॉपिक्स को हम ब्रीफ में देखेंगे, डिटेल के लिए आप अपनी बुक से स्टडी कर सकते हैं। डीसी रंगराजन की अध्यक्षता में जो एक कमेटी बनाई गई Balance of Payments के लिए, उन्होंने अपनी रिपोर्ट 1993 में प्रस्तुत की और जो सजेशंस थी वो इस प्रकार से हैं। फर्स्ट है यूनिफिकेशन ऑफ एक्सचेंज रेट। उन्नीस सौ तिरानवे से पहले क्या था कि अलग-अलग पर्पस के लिए अलग-अलग एक्सचेंज रेट थी। इस कमेटी ने सुझाव दिया कि एक ही एक्सचेंज रेट होना चाहिए और उसको लागू भी किया गया इस सुझाव को। Next is reserve target of foreign exchange. Rangarajan समिति ने ये सिफारिश की कि आयातों और अन्य भुगतानों का पूर्वानुमान लगाकर तीन माह के समय के उपयोग की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए समय-समय पर विदेशी विनिमय की आरक्षित निधि के लक्ष्य को तय करते रहना चाहिए, कि उसको रिवाइज करते रहना चाहिए कि तीन महीने के इम्पोर्ट्स और जो अन्य पेमेंट्स हैं उनका अनुमान रिवाइज करते रहना चाहिए और रिजर्व्स का टारगेट तय करते रहना चाहिए। Next is option of converting gold into foreign currency. इस समिति ने सिफारिश की कि स्वर्ण का, सोने का विदेशी मुद्रा में बदलने संबंधी भारतीय रिजर्व बैंक के विकल्प की निरंतर समीक्षा की जानी चाहिए। रिव्यू करते रहना चाहिए कि गोल्ड को कन्वर्ट किया जाना चाहिए या नहीं फॉरेन करेंसी में। लेकिन अगर कुछ आकस्मिक खर्चे हैं, अचानक जो खर्चे हैं उसके लिए, जिनके लिए एक शॉर्ट नोटिस पर रिक्वायरमेंट होती है, विदेशी मुद्रा का, फॉरेन करेंसी का स्वर्ण में एक्सचेंज करने के लिए कुछ सोने का रिजर्व रखा जाना चाहिए। नेक्स्ट क्या है, विदेशी सहायता। जो फॉरेन असिस्टेंस है, एक्सटर्नल असिस्टेंस है, वो राज्यों को वितरित की दे, कर देनी चाहिए hundred percent. Next is commercial borrowings. जो कमर्शियल बोरोविंग्स हैं वो अल्प अवधि की कमर्शियल बोरोविंग्स को प्रमोट नहीं किया जाना चाहिए। कम से कम पाँच वर्ष की अवधि के लिए व्यापारिक ऋणों को प्रोत्साहित करना चाहिए, उससे कम के ऋणों को प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। और जो पब्लिक गारंटी है वो गवर्नमेंट को सोच समझ कर देनी चाहिए। डेट मैनेजमेंट के लिए डेट इक्विटी कन्वर्जन विकल्प नहीं है। समिति ने यह भी सिफारिश की कि प्रयोग के तौर पर स्वर्ण बॉन्ड जारी किए जा सकते हैं।
जो गोल्ड बॉन्ड्स हैं वो जारी किए जा सकते हैं। नेक्स्ट इज़, ये किसके लिए? प्रयोग के तौर पर, प्रयोग के तौर पर गोल्ड बॉन्ड जारी किए जा सकते हैं। Next is convertibility of non resident Indians borrowing. विदेशी मुद्रा अनिवासी खाता जमा राशियों का मैच्योरिटी पीरियड कम से कम एक वर्ष होना चाहिए और मीडियम टर्म इन्वेस्टमेंट को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए और नॉन रेजिडेंट इंडियन बॉन्ड्स के जो मार्केट हैं वो विकसित किए जाने चाहिए। शॉर्ट टर्म लोन पॉलिसी, अल्पकालीन विदेशी ऋणों की अनुमति केवल व्यापार के लिए ही दी जानी चाहिए, केवल व्यापार के लिए ही अल्पकालीन विदेशी ऋणों की अनुमति दी जानी चाहिए और इन विदेशी ऋणों के लिए एक नियंत्रण प्रणाली भी स्थापित की जानी चाहिए ताकि समय-समय पर ये अनुमान लगाया जा सके कि कितनी मात्रा इस प्रकार के ऋणों की है। Next is national investment law. विदेशी निवेश को प्रोत्साहित करने के लिए समिति इस बात के पक्ष में थी कि लाभांश के देश के बाहर ये विदेशी इन्वेस्टमेंट को आकर्षित करने के लिए नेशनल इन्वेस्टमेंट लॉ बनाए गए, जिससे क्लियर हो जाता है कि कितना वो आप लाभांश देश से बाहर ले जा सकते हैं विदेशी। डिसइन्वेस्टमेंट के लिए क्या लॉ है और फॉरेन जो रेजिडेंट्स हैं उनको एम्प्लॉयमेंट देने संबंधी क्या कानून है, तो इन डिफरेंट एस्पेक्ट्स के लिए कानून बनाए गए जिसको नाम दिया गया national investment law. Next is medium term policy. निर्यात में न्यूनतम 15% वार्षिक वृद्धि डॉलरों के रूप में सुनिश्चित किए जाने का लक्ष्य प्राप्त किया जाना चाहिए। अब उसके बाद हम डिस्कस करेंगे Special Economic Zones. ये आपका शॉर्ट आंसर्स में बहुत बार पूछ लिया जाता है, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। इसका अभी 2019 में अमेंडमेंट भी हुआ है। इसमें 2005 में एक्ट आया, अधिनियम जिसको कहते हैं, और 2006 में ये लागू हुआ। नेक्स्ट, इसमें हम इसकी हिस्ट्री कैसे जान सकते हैं कि 1965 में जो हमने कहा एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स बनाए गए और भारत एशिया का पहला देश था ऐसा करने वाला, और ये पहला एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन कांडला में बनाया गया और उसके बाद सात और क्षेत्र स्थापित किए गए। लेकिन ये ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं रहे क्योंकि बहुत ज़्यादा रेगुलेशन थी गवर्नमेंट की, क्लियरेंसेस लेने पड़ते थे, बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था और अनस्टेबल फिस्कल रेजीम की वजह से ये सक्सेसफुल नहीं रहे। इस, इन कमियों को दूर करने के लिए Special Economic Zones बनाए गए। 2005 में जैसे मैंने बताया एक्ट आया और 2006 में ये लागू हुआ। Special Economic Zones की क्या-क्या विशेषताएं हैं वो अभी हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले ये बता दें कि इनमें बहुत प्रकार के कंसेशंस दिए जाते हैं, जैसे इनकम टैक्स में पाँच साल के लिए छूट, उससे आगे के पाँच सालों में पचास प्रतिशत तक की छूट, बिक्री कर, सेवा कर और इन सभी डिफरेंट काइंड ऑफ जो टैक्सेस हैं उनमें रिबेट मिलेगा और एकल खिड़की अनुमति की व्यवस्था शामिल है। यहाँ पे रेगुलेशंस बहुत ही कम कर दी गई और सिंगल विंडो क्लियरेंसेस का क्लियरेंस का कॉन्सेप्ट आया कि बहुत ज़्यादा जो परमिशंस के लिए, क्लियरेंस के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं करने होंगे। और ये सभी प्रयास किसके लिए थे? Special Economic Zones एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने के लिए। फ़िलहाल या presently 265 SEZ are operational. अब इनके फीचर्स को डिस्कस कर लेते हैं। A designated duty-free enclave to be treated as foreign territory only for trade operations and duties and tariffs. Trade operations के लिए, ड्यूटीज़ के लिए और टैरिफ्स के लिए इन Special Economic Zones जो एक ड्यूटी फ्री एनक्लेव हैं, ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पे टैक्स नहीं लग रहे हैं, तो उनको कैसा ट्रीट किया जाना चाहिए? एज अ फॉरेन टेरिटरी। किसके लिए? ट्रेड ऑपरेशंस के लिए, ड्यूटीज़ के लिए और टैरिफ्स के लिए। Next is no licence required for import. Import के लिए कोई लाइसेंस रिक्वायर्ड नहीं है। मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज एक्टिविटीज़ अलाउड, इनमें मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस एक्टिविटीज़ अलाउड हैं। SEZ units to be positive net foreign exchange earners within three years. तीन ईयर्स में क्या होना चाहिए? SEZ यूनिट्स को positive net foreign exchange earner होना चाहिए। Domestic sales subject to full custom duty and import policy in force. क्योंकि ये जो Special Economic Zones का एरिया है इनको फॉरेन टेरिटरी समझा जाएगा, इसलिए इनसे जो भी वस्तुएं डोमेस्टिक सेल जो भी होंगी, घरेलू सेल जो भी होंगी, उसके लिए क्या लगेंगे, कस्टम ड्यूटी लगेंगी और इंपोर्ट पॉलिसी भी अपनाई जाएगी, क्योंकि वो एक फॉरेन टेरिटरी है, वहाँ से हमारी एक्चुअल में वो फॉरेन टेरिटरी नहीं है Special Economic Zones की, पर उनको टैरिफ और ड्यूटीज़ के लिए फॉरेन टेरिटरी कंसिडर किया जाएगा। नेक्स्ट है full freedom for sub contracting, उप अनुबंध की पूर्ण स्वतंत्रता। Next, no routine examination by customs customs authorities of export import cargo, उनकी रेगुलर इंस्पेक्शन नहीं होगी। बहुत सारी एग्जेम्पशन Special Economic Zones में जो भी यूनिट एस्टेब्लिश होंगी उनको बहुत सारे कंसेशंस और इंसेंटिव गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है। वहाँ पे world class infrastructure, financial services और अदर सर्विसेज वहाँ पे प्रोवाइड की जा रही हैं ताकि इन्वेस्टर्स प्रभावित हों गवर्नमेंट की नीतियों से। सिंगल विंडो क्लियरेंस का कॉन्सेप्ट है कि बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन ना हो और एक्सपोर्टर्स बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हों वहाँ पे और एक्सपोर्ट्स में अपना कंट्रीब्यूशन बढ़ाएं। इसके लिए SEZ बनाए गए। ये था अभी के लिए। Thank you so much.